इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप आपके फ़ोन में developer mode का जो ऑप्शन है उसे एनेबल कर सकते हैं, और इसी के साथ हम एक और टॉपिक को भी कवर करेंगे कि कैसे आप आपके फ़ोन में यूएसबी डिबगिंग जो मोड है उसे कैसे एनेबल कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि यूएसबी डिबगिंग मोड बेसिकली ऐसा होता है कि आप अपने स्मार्टफोन को आपके पीसी या फिर लैपटॉप पे कनेक्ट कर सकते हो। एक ही ऑप्शन है, वो है डेवलप जो यूएसबी डिबगिंग मोड। तो यूएसबी डिबगिंग मोड बेसिकली ऐसा होता है। तो developer mode ऑन करने के लिए सबसे पहले आपको आपके फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको आपके फ़ोन में सेटिंग में अबाउट फ़ोन में चले जाना है। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपको यहाँ पे आपका जो बिल्ड नंबर है उसे सात बार प्रेस करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया you are now a developer. फिर आपको बैक आ जाना है, फिर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको मिलेंगी एडिशनल सेटिंग, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। एडिशनल सेटिंग के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको दिखेगा DeveloperOptions, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। developer option पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे developer mode का सारे जो ऑप्शन होता है वो आपको दिख जाएगा। तो आपको सिंपली स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको एक दिखेगा यूएसबी डिबगिंग, इसे आपको ऑन कर लेना है। तो आपके सामने एक पॉपअप आ जाएगा, allow USB debugging. USB debugging is intended for development purposes only. Use it to copy data between your computer and your device, install apps on your device without notification and read log data. तो वीडियो में जैसा मैंने पहले ही कहा था कि यूएसबी डिबगिंग बेसिकली जैसा होता है, तो यही यही यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसे ओके कर देना है आपको। तो आपके फ़ोन में ऐसे developer option ऑन हो जाता है और developer option के अंदर जो यूएसबी डिबगिंग है वो ऐसे आप इसे ऑन कर सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।